अब दोस्तों हम बात करेंगे अर्थव्यवस्था के प्रकार, टाइप्स ऑफ इकोनॉमिक्स, है ना, अर्थव्यवस्था के प्रकार, Types of Economy. ध्यान सुनिएगा दोस्तों, देखो जब भी हम अर्थव्यवस्था के प्रकारों को लेकर बातचीत करते हैं तो अलग-अलग अलग-अलग क्या सिस्टम के आधार पर कह सकते हो, अलग-अलग बेसिस पे इसके अलग-अलग प्रकार हैं। जैसे अगर मैं बात करूं तो इसे हम आसान भाषा में तीन टुकड़ों में बांट सकते हैं, ध्यान समझना कैसे। एक होता है विकास के आधार पर, विकास के आधार पर। एक होता है दोस्तों स्वामित्व के आधार पर, संसाधनों पर किसका अधिकार है उसके आधार पर, स्वामित्व के आधार पर। अभी समझते रहो, स्वामित्व के आधार पर, यहां से भी पेपर में प्रश्न देखे जाते हैं, ध्यान रखना दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है सारी चीजें। और एक होता है दोस्तों विदेशी संबंधों के आधार पर, या चलो विदेशी संबंधों ही लिख दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, विदेशी संबंधों के आधार पर। देखिए दोस्तों कैसे विकास के आधार पर बात करें तो आपने पढ़े होंगे यहां पे तीन प्रकार के देश होते हैं। कैसे? विकसित देश, सुना है, विकसित अर्थव्यवस्था। एक होते हैं दोस्तों विकासशील देश, है ना, और एक होते हैं दोस्तों हमारे अल्प विकसित देश, है ना, नाम सुने होंगे। तो यहां पे कौन कौन से आएंगे? विकसित देश या विकसित अर्थव्यवस्था, यहां पे आएगा विकासशील देश, डेवलपिंग economy, और यहां पे आता है हमारे अल्प विकसित, अल्प विकसित देश, है ना, इन्हें बोलते हैं लीस्ट डेवलप्ड देश, लीस्ट डेवलप्ड। इसके अलावा दोस्तों अगर स्वामित्व के आधार पर बात करते हैं तो ये भी तीन प्रकार के हैं। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, नाम सुना है? समाजवादी अर्थव्यवस्था, नाम सुना है? जल्दी बताओ कमेंट बॉक्स में। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, एक होती है दोस्तों समाजवादी अर्थव्यवस्था, और एक होती है इन दोनों का मिश्रण जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, मिश्रित अर्थव्यवस्था, मिक्स्ड economy, मिश्रित अर्थव्यवस्था। और दोस्तों अगर विदेशी संबंधों के आधार पर बात करते हैं तो देखो दो प्रकार से हो सकते हैं। क्या? एक खुली अर्थव्यवस्था और एक बंद अर्थव्यवस्था, ओपन और क्लोज्ड, है ना। तो यहाँ पे दो प्रकार होते हैं, एक खुली और एक बंद। ये एक तरीके से देखा जाए दोस्तों, ये सारे मैंने प्रकार लिख दिए जो हमें एक एक करके सबको समझना है, है ना दोस्तों। बात समझ में आ रहा है बच्चों? चलिए, तो पहला है विकास के आधार पर विकसित, विकासशील और अल्प विकसित। दूसरा है बेटा पूंजीवादी, समाजवादी और अपना कौन सा है आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था। तीसरा है खुली और बंद। तीनों के प्रकार मैंने बताया। अब एक एक करके हम क्या करेंगे, एक एक करके सबको समझेंगे। तो दोस्तों सबसे पहले विकास के आधार पर बात करता हूं और पहला हेडिंग है बेटा हमारा विकसित देश, है ना। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या है विकसित देश? बहुत ही आसान भाई, नाम से ही समझ में आया होगा। ऐसे देश जो क्या हो गए हैं, पूरी तरीके से डेवलप्ड हो गए हैं, है ना। बात समझ में आया? पूरे तरीके से डेवलप्ड हो चुके हैं, विकसित हो चुके हैं, मतलब पूरे। अब डेवलप्ड का मतलब क्या है, ध्यान सुनिएगा। डेवलप्ड का मतलब क्या है? डेवलप्ड का मतलब ये नहीं है दोस्तों कि भैया वो पता नहीं क्या हो गए हैं, कैसे हो गए हैं, कुछ तो समझना पड़ेगा। डेवलप्ड का मतलब क्या है दोस्तों, अगर किसी अर्थव्यवस्था में या किसी देश में संसाधनों का, चाहे वो प्राकृतिक संसाधन हो चाहे वो मानवीय संसाधन हो, उनका अच्छे तरीके से इस्तेमाल हो गया है, सदुपयोग हो चुका है, पूर्ण रूप से उपयोग हो चुका है, तो ऐसे देश हमारे क्या कहलाएंगे, विकसित देश कहलाएंगे। जहां मानवीय और प्राकृतिक संसाधनों का क्या हो गया है, पूर्ण रूप से उपयोग किया जा चुका है, वो क्या कहलाएंगे, विकसित देश। अब दोस्तों आप देखिए, जब वो विकसित देश हैं, वो पूर्ण रूप से संसाधनों का उपयोग किया जा चुका है, तो वहां पे एक नाम सुना होगा दोस्तों आपने, जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, सकल घरेलू उत्पाद, वो बहुत उच्च होगा, है ना। एक नाम सुना होगा प्रति व्यक्ति आय, वो हम आगे पढ़ेंगे सब। तो प्रति व्यक्ति आय भी आपका कैसा होगा, ये भी बहुत अच्छा होगा, उच्च होगा, है ना। एक होता है दोस्तों आपका मानव विकास, जो हमारा एचडीआई होता है, ह्यूमन Development रिपोर्ट जिसे बोलते हैं, उसमें भी उनका अच्छा स्थान होगा, है ना। मानव विकास सूचकांक में भी उनका अच्छा स्थान होगा। मतलब एक तरीके से गरीबी बहुत कम होगी या ना के बराबर होगी, बेरोजगारी ना के बराबर होगी या बिल्कुल जीरो होगी। तो मतलब क्या है दोस्तों, ऐसे देश जहां पे लोगों का जीवन का स्तर उच्च होता है, है ना, सेवा क्षेत्रों का सबसे सर्वाधिक योगदान होता है। किसका योगदान ज्यादा होता है दोस्तों, ध्यान सुनना, ये बहुत क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम में है। सेवा क्षेत्रों का योगदान सर्वाधिक होता है, ऐसे देशों को हम क्या बोलते हैं, विकसित देश बोलते हैं, है ना। तो देखो क्या क्या पॉइंट है, एक एक करके लिखते हैं। नंबर फर्स्ट पॉइंट, तो सबसे पहली बात विकसित देश क्या बोलेंगे दोस्तों, जहां या जिन अर्थव्यवस्थाओं में मानवीय और प्राकृतिक संसाधनों का पूरी तरीके से इस्तेमाल हो चुका है, है ना। यानी कि मानवीय एवं प्राकृतिक संसाधनों का पूर्ण रूप से, पूर्ण रूप से क्या हो चुका है दोस्तों, प्रयोग या उपयोग हो चुका है, उपयोग किया जा चुका है। पहली पॉइंट। दूसरी पॉइंट, अभी मैंने बताया यहां पे क्या होगा बच्चों, उच्च प्रति व्यक्ति आय, है ना, उच्च प्रति व्यक्ति आय, ये इसके गुण हैं सब, ध्यान रखना। उच्च जीडीपी, जीडीपी तो जीडीपी लिख देते हैं, सकल घरेलू उत्पाद पढ़ेंगे आगे। उच्च जीवन स्तर, है ना, तो ये सब देखने को यहाँ पे क्या मिलेगा, ये सब चीजें देखने को मिलेंगी, है ना। इसके अलावा कौन से क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक होगा, जल्दी बताओ सारे बच्चे, फटा दो फटाफट फटाफट कमेंट में जवाब दो। सेवा क्षेत्र सर्वाधिक, सेवा क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक होगा, यह प्रश्न आया हुआ है। सेवा क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक यहां पे देखने को मिलता है, ठीक है, तो ये भी इसके महत्वपूर्ण गुण है। अब प्रश्न ये है कि सर यहां पे कौन-कौन से देश आएंगे? अरे बहुत सारे हैं। जैसे दोस्तों आपने सुना होगा, एक कंट्री का नाम देखा होगा आपका, अमेरिका, यूएसए है, कनाडा है, है ना। ये जो, जो विकसित देश है हमारे, ये सब कैसे देश हैं विकसित, यहाँ पे संसाधनों का पूर्ण रूप से इस्तेमाल हो चुका है। यहाँ पे जीडीपी हो गया आपका, और आपका प्रति व्यक्ति आय हो गया, मानव का जीवन का स्तर हो गया, ये सब बहुत उच्च है। गरीबी, बेरोजगारी, ये सब समस्याएं नहीं है, है ना। चलिए, तो उदाहरण तो आप देख सकते हो, उदाहरण लिखना चाहो तो उदाहरण तो वैसे बहुत सारे हैं, अब सारे मत लिखना। एक बात और बताऊं दोस्तों, छोटी सी याद रखना बेटा, पेपर में कभी भी प्रश्न ऐसे नहीं आता है कि बताओ अमेरिका की अर्थव्यवस्था कैसी है, बताओ ये कैसी है, वो कैसी है, ऐसे नहीं पूछता है, है ना। वो आपसे पूछेगा विकसित देश क्या होते हैं, उनमें कौन से गुण होते हैं, है ना, ये पूछेगा। विकसित क्षेत्र में किस चीज का योगदान सर्वाधिक होता है, कौन से क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक होता है, तो आपको बताया मैंने सेवा क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक होता है। ऐसे प्रश्न आते हैं, है ना। उदाहरण आप लिख लो, यूएसए, कनाडा, सिंगापुर, इत्यादि। बहुत सारे हैं ऐसे तो कितने लिखते रहोगे, है ना, आदि लिख देते हैं अब। चलिए मुद्दे की बात हमारा दोस्तों समझने का क्या होता है कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये हमें समझ में आया ये नहीं आया, बहुत सारे देश हैं, है ना। चलिए तो ये क्या कहलाएंगे, विकसित देश। अब दोस्तों इसके विपरीत विकासशील क्या है? विकासशील देश दोस्तों ऐसे होते हैं जहां जहां अभी संसाधनों का उपयोग पूरी तरीके से नहीं हुआ है, है ना। बात समझ में आया? ऐसे देश जहां अभी देखो नाम ही बता रहा है विकासशील, अर्थात विकास की प्रक्रिया चालू है, जहां अभी विकास चल रहा है, है ना दोस्तों, उसको क्या बोलेंगे, विकासशील देश। तो लिख लेते हैं इसे फटाफट, विकासशील देश। तो इसमें क्या लिखेंगे, प्राकृतिक एवं मानवीय संसाधनों का पूर्ण रूप से उपयोग नहीं किया गया, पूर्ण रूप से उपयोग नहीं किया गया है, यानी कि उपयोग किया जा रहा है अभी, है ना, काम चल रहा है, अभी उपयोग कर रहे हैं। अब दोस्तों आप मुझे बताइए, जब पूर्ण रूप से उपयोग नहीं किया गया तो सीधी सी बात है, है ना, एक बात सोचने की है कि ये देश क्या कर रहे हैं अभी विकास की। एक एक आसान भाषा में बताता हूं, देखो दोस्तों, एक लाइन सुनी होगी तुमने, कार्य प्रगति पर है, कहते हैं ना कभी कभी कार्य प्रगति पर है, बस ये वही वाले देश हैं। विकासशील देश कौन से देश हैं? कार्य प्रगति पर है, कार्य चल रहा है भाई, हाँ अभी हुआ नहीं है पूरा, है ना दोस्तों, कार्य चल रहा है, अभी हुआ नहीं है, कार्य प्रगति पर है, हम कोशिश में लगे हुए हैं जिससे कि अपने आप को क्या करें, विकसित देश में बदल दें। तो ऐसे देश जहां विकास की प्रक्रिया चालू है, विकास की प्रक्रिया क्या है, अभी चल रही है, विकास की प्रक्रिया चालू है, तो उन देशों को क्या बोलते हैं, विकासशील देश। अब दोस्तों याद रखना, यहां अगर बात करें तो यहां पे ना तो बहुत ज्यादा उच्च जीडीपी देखने को मिलेगी, है ना, यहां पे अगर बात करें यहां आपको बहुत ज्यादा प्रति व्यक्ति आय देखने को भी नहीं मिलेगी, है ना, यहां पे आपको गरीबी भी देखने को मिलेगी, यहां आपको बेरोजगारी भी देखने को मिलेगी। यहां पे अगर देखा जाए दोस्तों, औद्योगिकीकरण की रफ्तार कम है, जो उद्योग धंधे हैं, जो इंडस्ट्रीज हैं, उनकी रफ्तार कम देखने को मिलेगी, सेवा क्षेत्र की रफ्तार भी कम देखने को मिलेगी, है ना। मतलब ऐसा नहीं है कि बिल्कुल नहीं है, है लेकिन कम है। बात समझ रहे हो? निम्न औद्योगिकरण, निम्न औद्योगिकरण देखने को मिलेगा। ऐसा नहीं है कि भैया बहुत ज्यादा औद्योगिकरण हो चुका हो, ऐसा नहीं है, कम है लेकिन है, है ना। निम्न सेवा क्षेत्र का योगदान, निम्न सेवा क्षेत्र का योगदान देखने को मिलेगा।
तो इस प्रकार की अर्थव्यवस्था को क्या बोलते हैं दोस्तों? ये हमारी कहलाती है विकासशील अर्थव्यवस्था। और अगर यहाँ पे उदाहरण देखें तो उदाहरण आपको पता ही है क्या, जैसे हमारा प्यारा भारत देश इंडिया। भाई इंडिया कैसा देश है? अगर हम भारत के बारे में बात करते हैं तो India is a developing country, Bharat एक विकासशील देश है। तो आप ही बताइए, क्या भारत में गरीबी नहीं है? क्या भारत में बेरोजगारी नहीं है? भाई साफ साफ पता है, है ना? बात समझ रहे हो ना दोस्तों, सबको पता है। चीन, चीन भी एक कैसा देश है दोस्तों? ये भी विकासशील देश है। आपका जानी दुश्मन, जानी दुश्मन का नाम जानते हो ना, पड़ोसी अपना पाकिस्तान, वो भी कैसा आता है, वो उसको भी इसी श्रेणी में रखा गया है, है ना। अत्यादि बहुत सारे देश हैं, आदि लिख दिया मैंने। देखो दोस्तों, हमें अलग अलग देशों से मतलब नहीं, हमें अपने देश से मेन मतलब है। इंडिया कैसा है? इंडिया एक विकासशील देश की श्रेणी में रखा गया है, ये हमें पता होना बहुत ज्यादा आवश्यक है, है ना। चलिए अब क्या है, अब आता है दोस्तों अल्प विकसित देश। ये तो बहुत ही खतरनाक वाले हैं, चलो ये समझाता हूं, ये बहुत आसान है दोस्तों। अल्प विकसित देशों के बारे में ऐसा कहा जाए कि भैया ये ऐसे देश हैं जहां ना तो तुम्हें औद्योगिकीकरण दिखेगा, ना तुम्हें सेवा क्षेत्र का योगदान दिखेगा। अर्थात ऐसे देश जो बहुत ज्यादा पिछड़े हैं, है ना, जहां कोई इंडस्ट्री नहीं है, ना कोई उत्पादन का, का कुछ काम धाम है, उत्पादन उत्पादन भी नहीं है, ना सेवा क्षेत्र का योगदान है। इनका मुख्य योगदान प्राथमिक क्षेत्रों पर निर्भर, कृषि पर निर्भर है, मछली पालन पर निर्भर है। वही पुराने जमाने वाले आदमी जानवरों को पकड़ा, उन्हें मार दिया और खा पी गए पका पका के, है ना। तो वो जो इस प्रकार की जो आपको अगर कंडीशन देखने को मिल रही है दोस्तों, तो ये कहां मिलेंगे? अल्प विकसित। गरीबी बहुत ज्यादा है, लोगों को गरीबी तो छोड़ो, बेचारों को लोगों को रोटी तक नसीब ना हो रही, भुखमरी की समस्या है, है ना दोस्तों। तो ये सारी जो हमारी परेशानियां हैं वो इन सब में देखने को मिलती हैं। अर्थात क्या होंगे? गरीबी, देखो गरीबी, बेरोजगारी, ये सब देखने को मिलेंगी, है ना। निम्न, अब प्रति व्यक्ति आए तो भूल ही जाओ <laughs> जीडीपी तो भूल ही जाओ, जीडीपी लिख देते हैं सीधी सीधी, निम्न जीडीपी, है ना, निम्न जीडीपी, ये सब देखने को यहां मिलता है। अब दोस्तों आप बताओ निर्भरता कौन से क्षेत्र पे होगी? जहां कोई इंडस्ट्री नहीं है, जहां कुछ भी नहीं है, तो आप बताइए इन कैसी होगी? प्राथमिक क्षेत्र का योगदान होगा। कौन से क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक होगा? प्राथमिक क्षेत्र, सबसे ज्यादा योगदान प्राथमिक क्षेत्र पर निर्भरता।
बेटा पाकिस्तान इसमें नहीं आता, पाकिस्तान विकासशील देशों में आता है, इतने बुरे नहीं हैं हालात उसके, यहाँ के तो बहुत ही बुरे हालात हैं, यहाँ शिक्षा विक्षा कुछ नहीं है दोस्तों, बात समझ रहे हो? हाँ, तो ये वैसी चीजें आ जाएंगी इसमें। चलिए अब मेरी बात सुनो ध्यान से, इसमें कैसे देश आएंगे? आपने दोस्तों अफ्रीकन देशों के नाम सुने, जैसे रवांडा, युगांडा सुने? युगांडा हुआ, रवांडा हुआ, बुरुंडी हुआ, सोमालिया हुआ, कितने खतरनाक देश हैं, है ना। आपने टीवी में ऐड देखे होंगे दोस्तों, कभी-कभी टीवी में एक ऐड भी आता है कि भैया ये बच्चा है, ये कमजोर पैसा पैदा हुआ है, कुपोषण का शिकार है, इसे पोषण नहीं मिल पा रहा है ना, आप मदद करें, पैसे भेजें। यूनाइटेड नेशन की तरफ, संयुक्त राष्ट्र की तरफ से प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं जिससे उन बच्चों को बचाया जा सके, नहीं तो मर जाएंगे। क्यों? क्योंकि उनकी माँ को इतना पोषण नहीं मिल पाया और उनके हालात ऐसे हो चुके हैं कि बहुत ज़्यादा बच्चे की बिल्कुल कमज़ोर सा है, है ना। ये बहुत बुरे वाले देश जो हैं, बहुत ही ज़्यादा इनकी स्थिति बहुत ही, कहते हैं ना, बहुत ही गंभीर स्थिति है, है ना दोस्तों। वो सारे देश हमारे कैसे आते हैं, अल्प विकसित देश कहलाते हैं। उदाहरण लिख लेते हैं, जैसे युगांडा, रवांडा, जनरली अफ्रीकन देश हैं सारे। नाइजीरिया का नाम सुना होगा दोस्तों, नाइजीरिया है ना, खतरनाक खतरनाक देश नाइजीरिया, बुरुंडी, बुरुंडी इत्यादि, और भी बहुत सारे, है ना दोस्तों। तो बात समझ में आया? तो ऐसे देश जिनमें निम्न जीडीपी देखने को मिलेगा, है ना दोस्तों, ऐसे देश जहां प्राथमिक, याद रखना ये बहुत महत्वपूर्ण है, ये प्रश्न आते हैं एग्जाम में, बताइए अल्प विकसित देश जो होते हैं वहां पे सबसे ज्यादा निर्भरता कौन से देश उसमें होती है? प्राथमिक क्षेत्र पे, है ना। यहाँ पे अच्छा याला मैंने बताया नहीं बताया, विकासशील देश में कौन सा निर्भरता होगी, यहाँ पे एक पॉइंट और लिख लेते हैं, याद रखना विकासशील देश में अगर बात करें बेटा तो यहाँ पे निर्भरता होती है आपके कौन कौन से क्षेत्र पे, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र पे, इन दोनों पे निर्भरता ज्यादा होती है। यहां भी लिख लेते हैं द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्र का पर निर्भरता या इनका योगदान ज्यादा होता है, द्वितीयक एवं तृतीयक क्षेत्र पर निर्भरता। तो ये प्रश्न पूछते हैं दोस्तों, तो इसलिए प्लीज ध्यान जरूर दीजिएगा, है ना। बाकी तो मैंने आपको प्राथमिक वाला बता ही दिया था, क्लियर, वो विकसित वाला। चलिए तो जल्दी पहले मुझे बताओ ये सारी बातें समझ में आ गई, विकासशील देश, विकसित देश और अल्प विकसित क्या होते हैं।